आपका हमारे चैनल पे स्वागत है अरमा को बताने वाले हैं धनू राशी और मकर राशी के बारे में और वो भी लिटेड है चंदर गहन से चंदर गहन 31 जनवरी 2018 को लग रहा है तो उसमें धनू राशी और मकर राशी पर क्या प्रभाव पड़ेगा वो हम आपको बताने चाहरे हैं 31 जनवरी 2018 को इस साल का पहला चंदर गहन घटित होगा यह पूर्ण चंदर गहन होगा जो भारत समेत विश्य के कई देशों में देखा जाएगा वैदिक जोतिश के अनुसार यह चंदर गहन असलेशा नच्चत्र तथा करक राशी में लग रहा है असलेशा बुद्ध का नच्चत्र है इसलिए इस नच्चत्र से समंदित राशी के लोगों के लिए यह ग्रहन समस्याएं उत्पन कर सकता है चुकि प्रतेक राशी पर ग्रहन का प्रभाव भिन भिन होता है इसलिए कुछ राशी वालों के लिए ग्रहन कस्ट कारी हो सकता है तो कुछ के लिए काफी लाब दायक हो कर तो हम बात करने हैं पहले धनु राशी की बता देता हूँ मैं आपको धनु राशी वाले जातकों के लिए विरोधियों से चिनौते मिल सकती है वोई कही तरह की समस्यां उत्पन करेंगे आर्थिक छीवन समाने रहेगा धन लाब के साथ साथ खर्च भी बढ़ेंगे किसी कानूनी मामले से परिशानी हो सकती है अब मंकर राशी का हम आपको बिता देते हैं वेवाहिक छीवन ने चुनौतियों का सामना करना पड़ सकता है छीवन साथी के साथ मद्वेद होने के संभावना है बिजनस पार्टनर के साथ भी किसी बात को लेकर टकराओ या विवाद हो सकते है तो धन्यवाद आपका हमारी चैनल पे स्वागत है आप हमारी चैनल पे सब्सक्राइब करें और अपने कमेंड पीशिए धन्यवाद